CEC Feroz खान ने GMS Sharchay Batalik में लाइब्रेरी का उद्घाटन किया। LAHDC Kargil, Silmo Sharchi road की शर्चाई प्राथमिकता के लिए सड़क संपर्क दो शून्य दो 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 शून्य दो तीन तक पूरा करने का लक्ष्य है। कारगिल में एक दिसंबर 2021 अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी पार्षद LAHDC Kargil Firoz Ahmad Khan ने कहा कि शर्ची गाँव के समुचित विकास को सुनिश्चित करने के लिए शिक्षा और संचार को प्राथमिकता वाले क्षेत्रों के रूप में केंद्रित करने की आवश्यकता है। सीईसी ने आज यहाँ शासकीय मध्य विद्यालय GMS Sharchi Batalik में स्कूल पुस्तकालय के उद्घाटन के दौरान एक सभा को संबोधित करते हुए यह बात कही। मुख्य शिक्षा अधिकारी कारगिल नजीर अहमद वानी, जिला युवा सेवा और खेल अधिकारी DYSSO Kargil Mohammad Hussain रहनुमा, परियोजना निदेशक KREDA Kacho Ahmad Khan, ZEPO Kargil Mohammad Kazim, राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता शिक्षक मोहम्मद अली, सत्रह हजार फीट फाउंडेशन के प्रतिनिधि जाकिर हुसैन शाराह, वास्तुकार और रजाम्बा के प्रतिनिधि फयाज अली, इंजीनियर और गाँव के प्रतिनिधि आरिफ हुसैन लद्दाखी के अलावा शिक्षा, आरएंडबी और अन्य विभागों के संबंधित अधिकारी दौरे के दौरान सीईसी के साथ थे, जिसमें चुलिचन से तीन किलोमीटर की दूरी को साफ करना शामिल था। फिरोज अहमद खान ने कहा कि यात्रा का एकमात्र उद्देश्य शैक्षिकी परिदृश्य का आकलन करना और स्कूल और छात्रों के भविष्य के लिए उपायों का मसौदा तैयार करना था। उन्होंने स्कूल प्रशासन, विशेष रूप से शिक्षक मोहम्मद अब्बास और उनकी टीम के अलावा स्थानीय ग्राम शिक्षा समिति की सराहना की, जो अब तक बिना सड़क संपर्क वाले ऐसे दूरदराज के गाँव में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सुनिश्चित करने के प्रयास कर रहे हैं। गाँव के समग्र विकास के लिए सड़क संपर्क के महत्व को स्वीकार करते हुए सीईसी खान ने कहा कि गाँव से सड़क संपर्क LAHDC Kargil की प्राथमिकता है और इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए सिल्मो शर्ची रोड को वर्ष दो शून्य दो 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 शून्य दो तीन तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। ग्रामीणों की मांगों पर प्रतिक्रिया देते हुए सीईसी खान ने कहा कि शिक्षा हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है और आश्वासन दिया कि चरणबद्ध तरीके से मांगों को पूरा करने के लिए सभी आवश्यक उपाय किए जाएँगे। उन्होंने आगे कहा कि अगले वर्ष की योजना में विद्यालय भवन की दूसरी मंजिल का निर्माण प्रस्तावित किया जाएगा और खेल के मैदान को पूरा करने के संबंध में उन्होंने ग्रामीण विकास विभाग को आवश्यक कदम उठाने के निर्देश दिए। छात्रों की स्कूल तक पहुँच के संबंध में सीईसी ने संबंधित विभाग को जल्द से जल्द सुरक्षित फुटपाथ के लिए योजना प्रस्तावित करने का निर्देश दिया। क्षेत्र में विशेष रुचि वाले पर्यटकों एसआईटी के लिए एक गेस्ट हाउस की आवश्यकता को रेखांकित करते हुए खान ने संबंधित अधिकारियों को एक प्रस्ताव का मसौदा तैयार करने का निर्देश दिया। सीईसी ने इस अवसर पर घोषणा की कि छात्रों, शिक्षकों और ग्राम शिक्षा समिति के सदस्यों को निकट भविष्य में एक्सपोजर टूर के लिए सरकारी मिडिल स्कूल कारित भेजा जाएगा और इस मोर्चे पर सभी खर्च LAHDC Kargil द्वारा वहन किए जाएँगे। इसके अलावा एक्सपोजर टूर के बाहर भी वहन किया जाएगा।
समय आने पर जिले की व्यवस्था भी कर दी जाएगी। इस अवसर पर राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता शिक्षक मोहम्मद अली, 17,000 फीट फाउंडेशन के प्रतिनिधि जाकिर हुसैन शाराह, शिक्षक GMS Sharchi मोहम्मद अब्बास, वास्तुकार और प्रतिनिधि रजाम्बा फयाज अली और नंबरदार मोहम्मद अली ने भी सभा को संबोधित किया और अपने विचार साझा किए। इससे पहले स्कूल के परिवर्तन पर दो वीडियो वृत्तचित्र और रजोंगी कोर गुफा को फयाज अली और आरिफ लद्दाखी द्वारा संक्षिप्त स्पष्टीकरण के साथ सीईसी की उपस्थिति में दिखाया गया था, जबकि गणमान्य व्यक्तियों ने शिक्षाविदों और पाठ्येतर गतिविधियों में असाधारण प्रदर्शन दिखाने के लिए छात्रों को सम्मानित किया। इस अवसर पर रजाम्बा और पद्मा जैन द्वारा दान की गई पुस्तकें स्कूल को समर्पित की गईं।